वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप घर बैठे अपना naya voter id card online kaise apply कर सकते हो। जी हाँ, आपको कहीं आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने घर बैठे ही मोबाइल से या लैपटॉप से या कंप्यूटर से नया पहचान पत्र के लिए अप्लाई कर सकते हो। वीडियो आपके लिए होने वाला है। अगर आप भी नया पहचान पत्र बनाना चाहते हो तो वीडियो पूरा देखें, वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। दोस्तों, अगर चैनल पर नया आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे। चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाकर सबसे पहले एन एस बी पे टाइप करना होगा। एन एस बी पे टाइप करते ही नेशनल बॉर्डर सर्विस का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करना होगा आपको। नेशनल बॉर्डर सर्विस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। ये इंटरफेस यहाँ से क्लिक करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर जाने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालकर यहाँ पर पासवर्ड डाल देना होगा और लॉगिन होकर अपने फ्रंट पेज में आ जाइएगा। प्रारूप आठ फॉर्म आठ पर क्लिक करना होगा साइट से और आप खुल जाएगा। ठीक है, आपको फॉर्म छः फिल करना होगा। फॉर्म छः जो है उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए है, सिर्फ उत्तर प्रदेश के लोग ही इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम स्टेट में डाल देंगे उत्तर प्रदेश, यहाँ से हम डाल देंगे अपना ज़िला, जो भी आपका ज़िला होगा। यहाँ से ज़िला चुन लीजिएगा, यहाँ से भी आपको डिस्ट्रिक्ट चुनना होगा। उसके बाद आप नीचे आ जाइएगा। नीचे आने के बाद आपको अपना नाम फिल करना है यहाँ पर, जो आप अपने पहचान पत्र में रखना चाहते हो। मेरे पास यहाँ पर ये फीमेल कैंडिडेट है, इसका यहाँ मैं यहाँ पर फिल कर रहा हूँ, नाम टाइप कर देता हूँ यहाँ पर। सेकंड नाम भी यहाँ पर आप टाइप करेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड नाम। पहला नाम हो गया इरम, सेकंड नाम हो गया खातून, ठीक है। दूसरा नाम पर पिता या पति का नाम यहाँ पर डाला जाएगा। Name of relative of applicant, यहाँ पर आप हस्बैंड या पिताजी का नाम यहाँ पर डाला जाएगा। तो यहाँ पर आप इनके हस्बैंड का नाम या पिताजी का नाम टाइप कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है। आप यहाँ को हिंदी में करेक्शन कर सकते हो साइड में ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद, यानी कि अगर गलत लिखा हुआ है इंग्लिश में से, इंग्लिश गलत कन्वर्ट कर दें हिंदी को, तो आप उसको सही कर सकते हो। यहाँ से आप इसको टाइप ऑफ एप्लीकेंट चुनेंगे, कौन है ये, तो यहाँ पर इनका सिलेक्ट कर लेते हैं हस्बैंड। उसके बाद मोबाइल नंबर डालेंगे यहाँ पर। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद ईमेल आईडी आप अगर आपके पास है तो यहाँ पर फिल कर सकते हो। मेल अगर है तो फिल कर देना, नहीं है तो कोई बात नहीं है, कॉलम को छोड़ के आगे बढ़ जाना होगा आपको। मेल टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर आपको फिल करना होगा।
मैं यहाँ पर आधार नंबर फिल कर रहा हूँ। आधार नंबर फिल करने के बाद दोस्तों आपको जेंडर सेलेक्ट करना होगा, मेल या फीमेल, यानी लड़का है या लड़की है। तो यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे इसको। यहाँ से हम इसकी जन्म तिथि डालेंगे, कैलेंडर में से आप चूज़ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये दोस्तों क्या कहते हैं, प्रूफ के लिए डॉक्यूमेंट्स मांगेगा, तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करके आधार कार्ड को अपलोड कर दूंगा। एज प्रूफ, एज प्रूफ में जो है आधार कार्ड अपलोड करना होगा आपको। आधार कार्ड ही कंपलसरी कर दिया है तो आधार कार्ड ही अपलोड करें, यहाँ पर आप कुछ और डॉक्यूमेंट्स अपलोड ना करें। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद आपको यहाँ पर अपना एड्रेस फिल करना होगा फुल। जो भी आपके आधार कार्ड में एड्रेस दे रखा आप उसका पूरा यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा। सिर्फ इंग्लिश में टाइप करो, हिंदी में खुद ब खुद कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ ककराला गाँव का नाम है। पूरा डिटेल यहाँ पर आप जो है पूरा एड्रेस पीछे से उठा के आधार कार्ड के बैक साइड से उठा के आप यहाँ पर कॉपी कर दीजिए, कोई परेशानी नहीं होगी। इंग्लिश में टाइप करना है बस, आपको हिंदी में खुद ब खुद आ जाएगा ना। यहाँ पर एड्रेस, इस लोकल एरिया वगैरह, पोस्ट ऑफिस वगैरह डालने के बाद अपना डिस्ट्रिक्ट वगैरह, पिन कोड वगैरह यहाँ पर टाइप करने के बाद आगे बढ़ेंगे। आपका जो भी पिन कोड होगा आपका एरिया का वो यहाँ पर आप टाइप करोगे। मैं फ़िलहाल ये डाल देता हूँ एग्ज़ाम्पल के लिए। आपको अपना अच्छा सटीक वाला यहाँ पर पिन कोड डालना होगा। बाकी डिस्ट्रिक्ट और जो स्टेट है वो खुद ब खुद यहाँ पर रहेगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा एड्रेस प्रूफ के लिए। तो एड्रेस प्रूफ के लिए भी आपको आधार कार्ड ही अपलोड करना होगा, आधार कार्ड ही बेहतर रहेगा। बाकी आप कुछ भी लगा सकते हो, पैन कार्ड, पासबुक वगैरह यहाँ पर, लेकिन मैं सिर्फ आधार कार्ड ही अपलोड कर रहा हूँ। और यहाँ से सेलेक्ट कर दूँगा आधार। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से आपको फ़ोटोग्राफ अपलोड करना होगा। अपलोड फ़ोटोग्राफ को क्लिक करने के बाद आपको अपनी गैलरी में से फ़ोटो निकाल लेना होगा। यहाँ से फ़ोटो निकालने के बाद इसको यहाँ से क्लोज पर क्लिक करेंगे और यहाँ से चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। फाइल आने के बाद आपको जो माउस से इसको ड्रैग करके छोटा कर लेना होगा।
जो माउस में पहिया होता है उसका छोटा करके सेव पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ से हमने फ़ोटोज़ भी यहाँ पर लगा दिया है। दोस्तों ये वाला जो कॉलम है आप इसको ब्लैंक ही छोड़ देंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। अगर यहाँ पर आप अदर टाइप करके आगे बढ़ जाओगे तब भी कोई परेशानी नहीं आएगी, अगर ब्लैंक छोड़ोगे तब भी कोई परेशानी नहीं आएगी। यहाँ पर दोस्तों ये मांगेगा कि आपके घर में अगर आपसे संबंधित किसी का पहले से ही बना हुआ है पहचान पत्र तो उसकी डिटेल यहाँ पर दे सकते हो। तो आपका जो पहचान पत्र है वो आपके घर की सीरीज में ही आएगा, <clears throat> यानी कि आपका नाम, पता, एड्रेस जो भी वोटर लिस्ट में आएगा वो आपके घर वालों के सीरीज में ही आएगा। तो मैं यहाँ पर आप हस्बैंड की जगह अपना किसी का नाम डाल सकते हो, घर के मुखिया का, किसी भी मेंबर का, और वहाँ से इसका रिलेटिव डालने के बाद उसका जो है पहचान पत्र संख्या यहाँ पर डाल के आगे बढ़ जाएंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर Declaration मांगेगा ये, यहाँ पर टोटल विलेज में आपको अपना एड्रेस टाइप करना होगा और स्टेट में स्टेट आ जाएगा आपका। उसके सामने फिर आपसे ये डिस्ट्रिक्ट मांगेगा, फिर दोबारा से आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर पूछेगा कि आप इस स्थान पर कब से रह रहे हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जब आप जब से भी यहाँ पर रह रहे हो आपको वो तारीख यहाँ पर ऐड कर देनी होगी।
तो जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है फ़िलहाल वही यहाँ पर फिल कर दीजिए।
डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से ही आप यहाँ पर रह सकते हो। मैंने फ़िलहाल एग्जांपल के लिए डेट ऑफ बर्थ ही सिलेक्ट कर दी है। बाकी का आपको कोई कॉलम फिल नहीं करना। प्लेस में आपको अपना प्लेस डाल देना होगा, जो भी आपका प्लेस होगा यहाँ पर प्लेस डाल के, और यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे दोस्तों। कैप्चा फिल करने के बाद प्रीव्यू और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा ब्लैक। यहाँ पर फॉर्म को एक बार ऊपर तक देख लेना, कोई परेशानी हो तो उसको डिटेल सही करके आपको प्रीव्यू और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही प्रीव्यू और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे आपके सामने पूरी डिटेल एक फॉर्म के रूप में खुल जाएगी। जो जो आपने एंट्रियाँ फिल करी होंगी आप उसको अच्छे से प्रिंट करके पढ़ें, पहले प्रिंट कर लें उसके बाद पढ़ें उसको, कोई परेशानी तो नहीं है, कोई मिस्टेक तो नहीं है। अगर आपको लगे हाँ कि आपने सारी डिटेल अच्छे से फिल करी है तो आपको जो है इसको फिर से सबमिट कराना होगा। यहाँ पर ग्रीन कलर का जो निशान आ रहा है सबमिट का, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा दोबारा से।
तो इस सबमिट के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक रेफरेंस संख्या खुल करके आ जाएगी। उस रेफरेंस संख्या से ही आपको अपना स्टेटस चेक करते रहना है कि आपका voter card बना है या नहीं बना है। दस से पंद्रह दिन के अंदर आपको इसमें पता लग जाएगा दोस्तों। आप रोज़ाना इस स्टेटस से अपना जो है चेक कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक ज़रूर कर लेना। मिलेंगे आपको एक नई वीडियो के साथ।